हाय गाइस, तो आज हम ब्रेड और maggi से नाश्ता बनाने वाले हैं। ये नाश्ता बड़ों बच्चों को बहुत ही पसंद आता है और ये नाश्ता बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में बनके तैयार हो जाता है। तो चलिए बिना किसी देर के स्टार्ट करते हैं अपनी recipe. Welcome to back my YouTube channel Vaishali Indians recipe में। तो अपनी ब्रेड Maggi sandwich का नाश्ता बनाने के लिए हमने एक पैन लिया है। तो सबसे पहले हम पैन में टू टेबल स्पून ऑयल ऐड करेंगे। तो ये देखिए हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। अब हम इसमें वन टेबल स्पून जीरा ऐड करेंगे, दो कट की हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे, एक चॉप किया हुआ प्याज ऐड करेंगे और इसे इसी तरह से चलाते रहेंगे जब तक कि गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो ये देखिए हमारा प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें वन टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे और हाफ टेबलस्पून हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और इसे अच्छे से चला लेंगे। और आपको अगर ज़्यादा स्पाइसी नहीं चाहिए तो आप इसमें हरी मिर्च अवॉइड कर सकते हैं। अब हम इसमें एक चॉप किया हुआ टमाटो ऐड करेंगे, इसे अच्छे से चला लेंगे। स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। अब हम इसमें चॉप किया हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे, एक गिलास पानी ऐड करेंगे और इसे अच्छे से चला लेंगे। अब पानी को बॉईल आने देंगे। तो ये देखिए पानी अच्छे से उबल चुका है। ये हमने maggi का पैकेट लिया हुआ है। तो इस maggi को हम इस तरह से हल्का क्रश करके इसमें ऐड करेंगे। आप अगर मेरे चैनल पे नए होंगे तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। हमने जो maggi मसाले का पैकेट लिया हुआ है उसमें ऑलरेडी एक मसाले का पैकेट आता है और हम इसमें कट करके ऐड करेंगे। अब हम अपने सारे मसालों को maggi में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। लो फ्लेम पे दो मिनट के लिए इसे कवर करके रखेंगे। तो ये देखिए हमारे दो मिनट हो चुके हैं। हमारे maggi ने सब पानी एब्जॉर्ब कर लिया है। इसे हम साइड में निकाल लेंगे। तो यहाँ पे हमने एक कटोरी ली है, इसमें हम दो टेबल स्पून मैदा ऐड करेंगे और इस तरह से पानी डालते हुए इसका एक गाढ़ा घोल बना लेंगे। तो ये देखिए इसका हमने इस तरह से गाढ़ा घोल बना लिया है। अब हम इसे साइड में रख देंगे। तो सैंडविच बनाने के लिए यहाँ पे हमने ब्रेड का एक स्लाइस लिया है, उसे हम किनारों से इस तरह से कट कर लेंगे। तो ये देखिए हमने सारे ब्रेड के स्लाइस इस तरह से कट कर लिए हैं। तो सैंडविच बनाने के लिए हम एक ब्रेड की स्लाइस को इस तरह से बेल लेंगे। अब अपने ब्रेड के स्लाइस पे हम टोमेटो सॉस लगा लेंगे। हमने जो मैदे का घोल बना के रखा था वो इस स्लाइस को चारों ओर से लगा लेंगे। हमने जो maggi बना के रखी थी वो इस पे रखेंगे और इस स्लाइस को फोल्ड करके प्रेस करेंगे। मैदे की वजह से ये स्लाइस अच्छे से चिपक जाएगी। इसी तरह से हम दूसरा सैंडविच भी बना लेंगे। ब्रेड की स्लाइस को बेल लेंगे, टमाटो सॉस लगा लेंगे, मैदे का घोल इस स्लाइस को चारों ओर से लगा लेंगे, maggi की स्टफिंग रखेंगे, ब्रेड की स्लाइस को फोल्ड करके प्रेस कर देंगे। इसी तरह से हम सारे सैंडविच बना लेंगे। तो ये देखिए हमने सारे सैंडविच बना लिए हैं। इन सारे सैंडविच को शैलो फ्राई कर लेंगे। तो उसके लिए हमने पैन लिया है, उसमें हम चार टेबल स्पून ऑयल ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हमें गैस की फ्लेम लो ही रखनी है। तो ये देखिए हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। अब हम इसमें सैंडविच रखेंगे। तो यहाँ पे हमारे पैन में चार सैंडविच सेट हुए हैं। तो ये सैंडविच नीचे से फ्राई हो चुके हैं, इन्हें हम पलट देंगे।
तो हमारे सैंडविच दोनों साइड से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इन्हें निकाल लेंगे और दूसरी बैच फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे हम पैन में ऑयल ऐड करेंगे और हमारी सैंडविच की दूसरी बैच फटाफट से फ्राई कर लेंगे। देख सकते हैं हमारे सारे सैंडविच रेडी है। तो हमने इस सारे सैंडविच को टमाटो सॉस के साथ सर्व किया है। तो ये सैंडविच बहुत ही यम्मी और Crispy बनता है। तो आप ज़रूर बनाइए, ज़रूर ट्राई कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।